आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है ग्वालियर जिले की चिट्ठी। आलेख नवीन श्रीवास्तव, वाचन स्वर दीपा सिंह। बढ़ते कोरोना मामलों को देखते हुए हाल ही में समूचे प्रदेश में शुरू किए गए जन जागृति विशेष अभियान के तहत ग्वालियर में भी सायरन बजते ही मंत्रीगण, सांसद और विधायकों के साथ ही सभी जनप्रतिनिधि और प्रशासनिक अधिकारियों ने बाजारों में पहुंचकर लोगों को मास्क पहनने के लिए प्रेरित किया। उधर कलेक्टर कौशलेन्द्र विक्रम सिंह ने भी जिले के निवासियों से अपील की है कि कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए खुद सावधान रहें और लोगों को भी सावधान रहने का कार्य करें। बढ़ते संक्रमण को देखते हुए सभी लोग अनिवार्यतः मास्क जरूर पहने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अवश्य करें। वैश्विक महामारी कोरोना के उन्मूलन के लिए ग्वालियर जिले में भी कोरोना टीकाकरण का काम जारी है। पिछले दिनों संभाग आयुक्त आशीष सक्सेना और कलेक्टर कौशलेन्द्र विक्रम सिंह सहित अन्य अधिकारियों ने कोरोना वैक्सीन का टीका लगवाया। कोविड 19 वैक्सीनेशन के अगले चरण में अब कल एक अप्रैल से 45 साल से अधिक आयु वर्ग के सभी नागरिकों का वैक्सीनेशन किया जाएगा। पिछले दिनों विश्व जल दिवस के अवसर पर प्रदेश के उद्यानिकी और खाद्य प्रसंस्करण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार भारत सिंह कुशवाहा ने मुरार विकासखंड के चार गांवों को नल जल योजनाओं की सौगात दी। इन नल जल योजनाओं के पूरा होने पर लगभग 1200 ग्रामीण परिवारों के घरों में नल से पानी पहुंचेगा। पिछले दिनों ग्रामोदय कार्यक्रम के तहत प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत निर्मित आवासों में गृह प्रवेश, सामुदायिक स्वच्छता परिसर, शांतिधाम, खेल भवन और पंचायत भवनों का वर्चुअली लोकार्पण समारोह संपन्न हुआ। प्रदेश भर के ग्रामीण निवासियों को केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बड़ी सौगातों से नवाजा। ग्वालियर जिले में जिन विकास कार्यों का लोकार्पण किया गया उनमें मनरेगा के अंतर्गत अठारह शांतिधाम, तेरह खेल मैदान, दस गौशालाएं शामिल हैं, जिनकी लागत तीन करोड़ तीस लाख छप्पन हजार रूपए है। इसके साथ ही बारह पंचायत भवनों का भी लोकार्पण किया गया, जिनकी लागत एक करोड़ सत्रह लाख रुपए है। पिछले दिनों ग्वालियर सहित प्रदेश के विकास से जुड़ रहे नए नए आयामों और आत्मनिर्भर मध्यप्रदेश पर केंद्रित एक प्रदर्शनी ग्वालियर व्यापार मेले में लगाई गई। इसी तरह ग्वालियर के विकास कार्यों की श्रृंखला पर केंद्रित नगर निगम की प्रदर्शनी भी ग्वालियर मेले में आकर्षण का केंद्र रही। नगर निगम ग्वालियर द्वारा शहर की सुंदरता और स्वच्छता के लिए विभिन्न प्रकार के नवाचार किए जा रहे हैं, जिसके तहत विभिन्न अनुपयोगी चीजों से सुलभ शौचालयों और कचरा संग्रहण केंद्रों को सुंदर बनाया जा रहा है। ग्वालियर शहर की दीवारें अब सुंदर, साफ और आकर्षक पेंटिंग से सजी नजर आ रही हैं। कलाकारों द्वारा जहां कई क्षेत्रों में संगीत सम्राट तानसेन की नगरी को संगीत की थीम पर भी सजाया जा रहा है। केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग और कृषि तथा पंचायती राज और ग्रामीण विकास मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने पिछले दिनों ग्वालियर में आयोजित हुए खाद्य प्रसंस्करण शिखर सम्मेलन को वर्चुअल रूप से संबोधित करते हुए जानकारी दी कि सरकार फूड प्रोसेसिंग प्रोजेक्ट को जल्द से जल्द मंजूरी देगी। उन्होंने कहा कि खाद्य प्रसंस्करण से जुड़कर किसान भी समृद्ध होंगे, साथ ही उद्यमियों को भी बड़ा फायदा होगा।
हाल ही में विज्ञान महाविद्यालय ग्वालियर में भारत में आपदा प्रबंधन की हाल की चुनौतियों विषय पर एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार का आयोजन किया गया। इस वेबिनार में देश के सत्रह राज्यों के अतिरिक्त कनाडा, बांग्लादेश, नेपाल, सीरिया और कोलंबिया देश के विद्वानों ने सहभागिता कर अपने विचार प्रस्तुत किए। ग्वालियर स्मार्ट सिटी कॉरपोरेशन द्वारा शहर के महाराजवाड़ा स्थित केंद्रीय पुस्तकालय के ऐतिहासिक भवन को संरक्षित और संवार कर डिजिटल लाइब्रेरी बनाने का कार्य किया जा रहा है। इसका कार्य अंतिम चरण में है। जल्द ही इसके पूरा होने पर अत्याधुनिक डिजिटल लाइब्रेरी पाठकों को मिल सकेगी। पिछले दिनों बाल भवन में खाद्यान्न वितरण समीक्षा बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में बताया गया कि गत 26 मार्च तक लगभग 80 प्रतिशत परिवारों को अब तक इस माह का खाद्यान्न वितरित हुआ है। नए पात्र परिवारों को इससे भी कम प्रतिशत राशन बटा है। इस पर असंतोष व्यक्त करते हुए कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह ने कहा है कि संबंधित उचित मूल्य की दुकान के प्रबंधकों से कहा कि निर्धारित तिथि तक हर हाल में पंचानवे प्रतिशत से कम वितरण नहीं होना चाहिए। ग्वालियर जिले में समर्थन मूल्य पर चना, मसूर और सरसों की खरीदी सत्रह उपार्जन केंद्रों पर की जा रही है। प्रदेश सरकार द्वारा चना मसूर का समर्थन मूल्य इक्यावन सौ रूपये प्रति क्विंटल और सरसों का समर्थन मूल्य छियालीस सौ पचास रूपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है। ग्वालियर जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।